Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो ऑपरेटर के कटअप के बारे में चर्चा करेंगे और ख़ास करके आपका assistant operator के कटअप के बारे में, हेड ऑपरेटर के कटअप के बारे में, वर्कशॉप के कटअप के बारे में चर्चा करने वाले हैं। और यह भी चर्चा करेंगे कि आपका आंसर की कब तक आने वाला है और फिजिकल के लिए कितना गुना बच्चे को बुलाएगा, इन सभी पॉइंट के बारे में हम अच्छे से चर्चा करेंगे। तो चलिए आइए एक एक करके इन सभी पॉइंट के बारे में अच्छे से चर्चा करते हैं। देखिए, अगर बात की जाए कि आंसर की आपका कब तक आने वाला है, तो आंसर की आपका 25 से 26 फरवरी के बीच में कभी भी आ सकता है। तो आप अच्छे से तैयार रहिएगा। आंसर की आपका 25 से 26 फरवरी के बीच में कभी भी आ सकता है। इसके आगे अगर बात की जाए कि फिजिकल के लिए कितना गुना बच्चे को बुलाने वाले हैं, तो देखिए फिजिकल के लिए आपका अढ़ाई से तीन गुना ब-, तीन गुना बच्चे को बुलाया जाएगा। कितने बच्चे को? तो अढ़ाई से तीन गुना बच्चे को बुलाया जाएगा। इसके आगे अगर बात करें कि देखिए पेपर का पैटर्न के बारे में आपको पता ही था कि 40 क्वेश्चन मैथ का था, 40 क्वेश्चन रीजनिंग का था, 40 क्वेश्चन जीके के थे और 40 क्वेश्चन आपका हिंदी का था। और कम से कम आपके हर सब्जेक्ट में 50% लाना आवश्यक था। तो यह बातें आपको पता ही था। अब हम बात करते हैं कि आपका कटअप कितना रियल में जाने वाला है। हम बात करेंगे कि आपका कितना प्रश्न सही होगा तो आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके हेड ऑपरेटर के कटअप के बारे में। देखिए, अगर हेड ऑपरेटर की बात की जाए तो हेड ऑपरेटर में सीटों की संख्या 936 था और मेल में सीटों की संख्या आपका 748 था, फीमेल में आपका 188 सीट था। और कितने परसेंट बच्चों ने आपका एग्जाम दिया था, तो आपके 50 से 55% बच्चों ने एग्जाम दिया था। यानी कि अगर देखा जाए तो लगभग आपके 42,000 बच्चों ने एग्जाम दिया था। तो चलिए आइए कटअप के बारे में हम बात करते हैं। देखिए, अगर मेल की बात करें तो मेल में आपका you are की बात करें तो 108 से 112 प्रश्न अगर आपका सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। वही अगर फीमेल में बात करें you are से तो देखिए एक सौ, एक सौ पाँच से 108 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं, आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। इसके आगे अगर बात करें ओबीसी मेल में तो देखिए 108 से 110 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ हैं। वही अगर फीमेल में बात करें तो 100 से 105 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। इसके आगे अगर देखिए बात की जाए ईडब्ल्यूएस का, तो ईडब्ल्यूएस में मेल में अगर बात करें तो 108 से 110 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। वही फीमेल में बात करें तो 100 से 105 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। एससी की बात करें तो अंठानवे से 100 प्रश्न आपका सही होना चाहिए। वही फीमेल, फीमेल में बात करें तो 96 से अंठानवे प्रश्न आपका सही होना चाहिए। और इसके आगे अगर देखिए एसटी की बात करें आपका मेल में तो 96 से अंठानवे प्रश्न आपका सही होना चाहिए। वही अगर फीमेल में बात करें एसटी से तो कम से कम आपका 94 से 96 प्रश्न सही है तो समझिए कि आपको फिजिकल के लिए बुला बुला लिया जाएगा। इसके आगे अगर देखिए हम बात की जाए इसके आगे हम बात करें वर्कशॉप के कटअप के बारे में, तो देखिए वर्कशॉप वर्कशॉप में आपका सीटों की संख्या कितनी था, तो सीटों की संख्या आपका 120 था। और कितने बच्चों ने आपका फार्म भरा था, तो फार्म की संख्या आपका तिहत्तर हज़ार था, तिहत्तर हज़ार आपका प्लस ही था। और कितने परसेंट बच्चों ने आपका एग्जाम दिया था, तो लगभग आपके पचपन परसेंट बच्चों ने एग्जाम दिया था। यानी कि देखा जाए तो लगभग आपके चालीस हज़ार बच्चों ने एग्जाम दिया था। तो इसके कटअप के बारे में अगर बात की जाए तो देखिए जनरल की अगर बात करें तो जनरल में अगर आपका 120 से 125 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में आपका 115 से 120 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में आपका वो उतना ही होना चाहिए, यानी कि 115 से 120 प्रश्न आपका सही होना चाहिए। एससी की बात करें तो 110 से 115 प्रश्न आपका सही होना चाहिए। एसटी की बात करें तो एसटी के लिए कम से कम आपका 107 से 112 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं, आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। इसके आगे देखिए, इसके आगे हम बात करते हैं आपके उत्तर प्रदेश पुलिस assistant operator के कटअप के बारे में। देखिए इसमें सीटों की संख्या थोड़ा सा ज़्यादा था, कितना सीटों की संख्या था तो तेरह सौ चौहत्तर था। इसके आगे अगर देखिए बात की जाए कि इसमें फार्म की संख्या कितनी थी तो इसमें बच्चों ने आपका तीन लाख नवासी हज़ार फार्म भरा गया था। इसके आगे अगर बात करें कि कितने परसेंट आपके बच्चों ने एग्जाम दिया था तो लगभग आपके 50 से 55 परसेंट बच्चों ने एग्जाम दिया था। यानी कि अगर देखा जाए तो देखिए लगभग आपके दो लाख चौदह हज़ार बच्चों ने एग्जाम दिया था। देखिए तीनों में आपके लगभग आपके 50 से 55 परसेंट बच्चों ने आपका एग्जाम दिया था। देखिए इसमें आपका कटअप कितना जा सकता है, तो देखिए जनरल की बात करें तो जनरल के लिए आपका 117 से 125 प्रश्न सही है तो समझिए कि आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। वही अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में आपका 115 से 120 प्रश्न सही होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस के लिए आपका 115 से 120 प्रश्न सही होना चाहिए। एससी की बात करें तो एससी में आपका 110 से 115 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं, आपको कोई रोकने वाला नहीं है फिजिकल के लिए। वही अगर एसटी की बात करें तो एसटी में आपका 105 से 115 प्रश्न सही है तो समझिए कि आप सेफ जोन में हैं। देखिए ये जो आपका कट ऑफ कट ऑफ है ये आपका रियल कट ऑफ है, तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। जितना हमने कट ऑफ बताया है उससे कम ही जाने वाला है, इससे ज़्यादा कट ऑफ आपका नहीं जाएगा। देखिए अगर आपको लगता है कि कुछ इसमें कुछ त्रुटियां हुआ है, आपका क्या बोला जाता है कटअप में अगर आपको कुछ गलती लग रहा है तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने जो कटअप बताया है उतना कटअप नहीं जाएगा, इससे कम जाएगा या इससे ज़्यादा जाएगा। नीचे आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। तो देखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट में आप बता सकते हैं कि हमें इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।